तो जैसे कि आप सब जानते हैं, हमारा देश पे one nation one ration का जो योजना है वो लगभग सारे स्टेटों पे लागू हो चुका है, जिसके तहत आप किसी भी राज्य के वासी किसी दूसरे राज्य पे जाके आप अपना आवंटन लाभ कर सकते हो। जी हाँ, जब से ये योजना लागू हुआ है उसके बाद जो ration card apply करने का प्रोसेस था उस पर भी काफ़ी बदलाव आया है। इसके लिए जो पहले तरीके से जो ration card apply किया जाता था उससे आप, आप ration card को अप्लाई नहीं कर सकते, जिसके लिए आपको सरकार ने एक नया पोर्टल दिया है, पोर्टल पे अपडेट लाया है। जी हाँ, तो आज के इस video में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप न्यू प्रोसेस से आप एक ration card को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे ऐसा ही इंटरेस्टेड वीडियोस आता रहता है।
तो दोस्तों सबसे पहले ration card को अप्लाई करने के लिए आपको N F S A dot G O V dot in यानी इस पेज पे आना होगा। इसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन पर भी मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ration card को अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आप कॉर्नर पे ऊपर आप राइट साइड पे देख सकते हो, यहाँ पे साइन इन या रजिस्टर का एक ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपके सामने कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी का एक पेज आता है, यानी यहाँ पे ration card को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पे आधार के थ्रू भी लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है, लेकिन ये जो ऑप्शन है जब आप रजिस्ट्रेशन कर लोगे इसके बाद ही आप इसके थ्रू लॉगिन कर पाओगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे हमें एक न्यू यूजर है, तो यहाँ पे न्यू यूजर साइन अप का ऑप्शन पे हमें क्लिक करना होगा। तो हमारे सामने यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन पेज आ जाता है। जैसे कि यहाँ पे आप अपना फर्स्ट नेम डालेंगे, लास्ट नेम डालेंगे, इसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ को कैलेंडर से चूज कर लेना है और इसके बाद आपको अपना जो जेंडर है उसे भी यहाँ से आपको चूज कर लेना है। इसके बाद आप सभी के सामने यहाँ पे लॉगिन आईडी का एक ऑप्शन दिखा जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप सभी को यहाँ पे एक यूनिक लॉगिन आईडी क्रिएट करना है। अब यहाँ पे आपको आपका नेम और कुछ नंबर को भी मिक्स कर सकते हो और इसके बाद ही आप अपना एक यूनिक क्रिएट करोगे अपना आईडी। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो चेक यूजर के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर ये आईडी अवेलेबल होगा तो यहाँ पे शो हो जाएगा ये टिक। और इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे अपना मर्जी का एक पासवर्ड भी चूज करेंगे और कंफर्म पासवर्ड के सेक्शन पे आप वही पासवर्ड फिर से डालेंगे कंफर्म करने के लिए। और वैलिडेशन मोड के सेक्शन पे आना है, यहाँ पे आप देख सकते हो आधार का जो ऑप्शन है इस पे ही आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको अपना जो आधार नंबर है यानी ट्वेल्व डिजिट का जो आधार नंबर है यहाँ पे फिल करना है और इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर को फिल कर देना है और इसके बाद आपको अपना जो ईमेल एड्रेस है यहाँ पे इसको भी आपको डाल देना है। इसके बाद आप देख सकते हो आपका जो स्टेट है उसे सिलेक्ट करना है, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है, इसके बाद तहसील को सिलेक्ट करना है, इसके बाद आपका जो गाँव या कैश में विलेज टाउन जो भी है उसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आप देख सकते हो आपका जो एड्रेस है जो आपके आधार कार्ड पे आपका जो डॉक्यूमेंट प्रूफ है उस पर जो एड्रेस है आपको यहाँ पे एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू पे आपको टाइप कर देना है। और इसके बाद आपका जो पिन कोड है इसे यहाँ पे पिन का सेक्शन पे आपको डाल देना है। इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एक कैप्चा कोड दिया गया है, यानी यहाँ पे दिया गया है सिक्स माइनस थ्री, इसका जो आंसर होगा उसे आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। आपके अप्लाई करते वक्त यहाँ पे कोई और भी नंबर हो सकता है तो कैलकुलेट करके आपको यहाँ पे आंसर डाल देना है। तो दोस्तों इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे रिमार्क्स का एक ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे आपको देख सकते हो रिमार्क्स का ऑप्शन पे आपको कुछ भी लिखने का जरूरत नहीं है, अगर आप लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो। और इसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन का जो ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ओके का ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो आपके मोबाइल फोन पे एक ओटीपी सेंड किया गया है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और इसके बाद सबमिट ओटीपी का ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो चुका है, यानी यहाँ पे आप अपना यूजर आईडी यानी अपने यूजर अकाउंट पे लॉगिन कर सकते हो। इसके लिए आप यहाँ पे ओके पर क्लिक करेंगे और होम पेज पे चले जाएंगे यानी बैक जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हो आप आपको अपना आधार नंबर का जो मेथड दिया गया है इस पे आप अपना आधार नंबर को फिल करेंगे। कैप्चा कोड जो दिखाया गया है वो सेम ही फिल करेंगे। और इसके बाद आपको कंटिन्यू ओटीपी का ऑप्शन आपको क्लिक करना है। तो अगेन आपके फोन पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल करना है और यहाँ पे यूज ओटीपी का ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि आप यहाँ पे आप पोर्टल पे सक्सेसफुली लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पे हम एक नया ration card को अप्लाई करने के लिए इस पोर्टल पे आपको कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी का जो ऑप्शन दिया गया है इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देखोगे कि न्यू रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन दिया गया है, इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्टेट को चूज कर लेना है, जिस भी स्टेट से आप है। और स्टेट का सिलेक्शन करने के बाद आपको आपको यहाँ पे स्कीम का सिलेक्शन करना है जिसके अंतर्गत आपको ration card बनवाना है। तो यहाँ पे आप सभी को प्रायोरिटी हाउस होल्ड NFSC का जो ऑप्शन दिया गया है इसे आपको सिलेक्ट करना है। ऑनलाइन आप यही ration card बना सकते हैं। तो इसे आपको चूज करने के बाद सिलेक्ट बेनिफिशियरी टाइप पे आना है और यहाँ पे राशन का जो ऑप्शन दिया गया है इसे ही आपको चूज करना है। इसके बाद आप देखोगे कि नीचे की तरफ आपको एप्लीकेंट की डिटेल फिल करने का ऑप्शन मिल चुका है, जहाँ पे आप सभी को जिस तरीके से आपके आधार कार्ड पे नेम है उसी तरीके से आपको यहाँ पे ration card धारक का नेम आपको फिल करना है, जिसमें कि आपको इंश्योर करना है कि अगर परिवार के कोई भी महिला है जिसकी साल 18 साल से ऊपर है तो यहाँ पे परिवार के मुखिया महिला ही होगी। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको गृहिणी के जो डिटेल है उसे ही यहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ पे महिला का जो नेम है उसे फिल कर देना है। यहाँ पे आपका हिंदी लैंग्वेज पे जो भी नाम उसका है तो इस बॉक्स पे आपको फिल कर देना है। यहाँ पे अगर आप अपना मोबाइल फोन से कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज पे टाइप करने के लिए आप यहाँ पे गूगल ट्रांसलेटर यूज कर सकते हैं, उसके थ्रू आप यहाँ पे हिंदी पे टाइप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना जेंडर चूज कर लेना है, मेल फीमेल जो भी हो। इसके बाद यहाँ पे कैलेंडर पे क्लिक करके आपको अपना डेट ऑफ बर्थ को चूज कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना मदर नेम को इंग्लिश पे फिल कर देना है, रीजनल नेम लैंग्वेज पे आपका जो मदर का नेम है उसे फिल कर देना है। इसके बाद फादर नेम का सेक्शन पे आपका जो फादर का नेम है इंग्लिश लैंग्वेज पे आप टाइप करेंगे। इसके बाद आप हिंदी लैंग्वेज पे भी टाइप करेंगे। इसके बाद मैरिटल स्टेटस पे आप आपका स्टेटस मैरिटल स्टेटस चूज करेंगे, जैसे कि आप मैरिड है अनमेरिड है जो भी है यहाँ पे आप सिलेक्शन कर लेंगे। इसके बाद नेशनलिटी का सेक्शन पे आपको यहाँ पे आपको इंडिया सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है उसे यहाँ पे फिल कर देना है। ईमेल आईडी मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आपके पास मौजूद है तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसके बाद आपको जनरल डिटेल्स के सेक्शन पे आना है और यहाँ पे अगर आप सभी का वोटर आईडी कार्ड बना है तो यहाँ पे आपको अपना वोटर आईडी कार्ड नंबर या फिर एनपीआर नंबर यानी नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रेशन पे आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है तो उसका नंबर भी आप यहाँ पे दे सकते हैं, या फिर नरेगा के अंतर्गत अगर आप पंजीकृत है तो उसका भी डिटेल आप यहाँ पे दे सकते हैं। अगर पंजीकृत नहीं है तो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही रहने देना है। इसके बाद आधार के ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद आपका जो आधार नंबर है बारह डिजिट का, उसे यहाँ पे आपको फिल कर देना है। इसके बाद आप देख सकते हो प्रोफेशन डिटेल्स का जो ऑप्शन आ गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो कई सारे ऑप्शन दिया गया है। जो भी आपका बिजनेस है आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप महिला के नाम से फिल कर रहे हैं और महिला कोई भी काम नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो हाउस वाइफ का ऑप्शन आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ओल्ड ration card नंबर आपको मांगा जा रहा है। अगर आपके पास पहले से कोई ration card है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, लेकिन यह कोई मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद आप यहाँ पे कंसर्न देंगे यानी एक्सेप्ट करेंगे और इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। तो इतना करते ही आप देख सकते हो आपका जो फर्स्ट स्टेज है वो कंप्लीट हो चुका है। आप देखेंगे आप यहाँ पे सेकंड पेज पे आ चुके हैं हम। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे एड्रेस डिटेल्स मांगी जा रही है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस को फिल करना है। तो यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस सिलेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, यानी आपका जो भी स्टेट है, आपका डिस्ट्रिक्ट है, तहसील सिलेक्ट करना है, आपका विलेज, यहाँ पे आपको अपना पिन कोड डालना है। आपके आईडी प्रूफ पे जैसा जैसा आपका एड्रेस है, आपका नेम है, वैसा ही आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पे परमानेंट एड्रेस का सेक्शन पे आना है। अगर आपके प्रेजेंट एड्रेस अगर आपका वही परमानेंट एड्रेस भी है तो आपको यहाँ पे देख सकते हो सेम यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। वन क्लिक से आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो यह जो एड्रेस है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। अगर यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस कोई दूसरा है, आप किसी काम के सिलसिले किसी दूसरे जगह पे आए हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो वो भी एड्रेस आप यहाँ पे दे सकते हो आपका परमानेंट एड्रेस। इसके बाद आप सभी को सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप इतना करते ही आप देखेंगे यहाँ पे आप यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं, यानी थर्ड स्टेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको कुछ अदर डिटेल्स देनी होगी, जिसमें कि सबसे पहले आप जिस भी कास्ट से है वो यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे, S C, S T, OBC या जनरल। हाउस टाइप के सेक्शन पे आना है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपका खुद का घर है या फिर रेंट पे रह रहे हैं, यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद आप देख सकते हो इसके बाद आपके बैंक डिटेल्स जो भी है उसे यहाँ पे फिल करनी है। यहाँ पे बैंक डिटेल्स को फिल करने समय आप एक ध्यान रखना है कि अगर आप यूजर के खुद के बैंक डिटेल्स दे रहे हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसे यहाँ पे आपको टिक करना होगा, yes applicant has bank account, तो यहाँ पे आपको चूज कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आप अपना बैंक अकाउंट नंबर, बैंक का जो आईएफएससी कोड, बैंक का जो नेम है वो सब कुछ आप यहाँ पे टाइप करेंगे। इसके बाद यहाँ पे गैस कनेक्शन अगर आपके फैमिली पे है तो यहाँ पे आप देख सकते हो उसे चूज कर लेना है। डिफरेंट एबल्ड का सेक्शन पे अगर परिवार के किसी भी सदस्य को यहाँ पे विकलांगता यानी डिफरेंट एबल्ड है तो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ पे कुछ भी नहीं करेंगे। और इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे नेक्स्ट पेज हमारे सामने आ गया है ration card मेंबर का, यानी जहाँ पे आप इतने अभी तक जो डिटेल्स फिल की है, जो परिवार का जो मुखिया है उसकी डिटेल आप यहाँ पे फिल करिए क्या है। अब यहाँ पे परिवार के जितने भी सदस्य है, हस्बैंड हो गए, बच्चे होंगे, जो भी है, तो उनके डिटेल्स को आपको यहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ पे हम ऐड मेंबर के एक ऑप्शन है तो इस पे क्लिक करना है। तो इस पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपके सामने मेंबर को ऐड करने के लिए एक फॉर्म आ चुका है, जिसमें कि जिस तरीके से आपने परिवार के मुखिया के डिटेल्स को ऐड किया है। सिमिलर उसी तरीके से उस धारक के कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पे आपको ऐड करनी है। जितने भी परिवार के सदस्य है सबके सेपरेट डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करनी है, जैसे कि उनका नेम, फीमेल, फीमेल, उनके एड्रेस, इपिक कार्ड अगर बना हुआ है या नहीं बना हुआ है, यहाँ पे ऑप्शन क्या है उसे यहाँ पे आपको चूज कर लेना है। और यहाँ पे इनकम के ऑप्शन पे आपको एक चीज ध्यान देना है कि यहाँ पे वही बंदे जो कमाता है वही आपको यहाँ पे देना है। अगर वो कोई कुछ नहीं कमाता है यानी वो एक स्टूडेंट है तो यहाँ पे ऑक्यूपेशन पे आप चूज कर लेंगे कि वो एक स्टूडेंट है। और साथ में एनुअल इनकम के सेक्शन पे आपको यहाँ पे जीरो टाइप कर देना है। और इसके बाद आप इस पेज के नीचे की तरफ अगर आप आओगे तो यहाँ पे आप देखोगे आपको यहाँ पे हर यूजर के कुछ डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे अपलोड करने के बोले जा रहे हैं। तो इसमें के जितना भी मेंबर्स आप ऐड कर रहे हैं उनके आइडेंटिटी प्रूफ को आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। जो भी आप आईडी प्रूफ देने वाले हो यहाँ से आप चूज करोगे Aadhaar card, voter ID card, PAN card या फिर आप अपना बर्थ सर्टिफिकेट भी दे सकते हो मेंबर को ऐड करने के लिए। तो यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट नंबर है जिसके द्वारा आपका डॉक्यूमेंट इशू किया है यहाँ पे टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को चूज फाइल के ऑप्शन पे आपको क्लिक करके डॉक्यूमेंट का सिलेक्शन आपको कर लेना है और मेंबर को ऐड करने के लिए पेज के नीचे की तरफ आना है और सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। मेंबर्स ऐड होने के बाद एनएफएससी क्राइटेरिया का जो ऑप्शन आप सभी के सामने आ जाता है, जिसमें कि यहाँ पे आप सबसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें कि परिवार के पास खुद का मोबाइल या फिर टेलीफोन है तो आपको यहाँ पे रिमार्क पे लिखना है। अगर कंप्यूटर लैपटॉप यहाँ पे इस परिवार पे है तो इसके इस पे आपको यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि लैपटॉप या कंप्यूटर के सेक्शन पे आपको यहाँ पे नो ही टाइप करना है, क्योंकि यहाँ पे आपका इनकम कम से कम ही होगी। और अगर आप यहाँ पे जीरो कुछ नहीं टाइप करते हो तो आपका जो ration card है वो जल्द से जल्द ही बनेगा। और इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
तो
इसके बाद आप देख सकते हो आप फाइनल पेज पे आ चुके हो, जिसमें कि यहाँ पे आपको अपना एक ration card शॉप सिलेक्ट करनी होगी, जहां से ration card पे जो भी आपको बेनिफिट दिए जाएगी उनका आपको बेनिफिट वहां से आपको मिल पाएगा। वैसे तो यहाँ पे one nation one ration yogna पे आप किसी भी ration card शॉप से आप ये सारे आवंटन कलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे प्राइमरी एक शॉप आपको सिलेक्ट करनी होगी, जैसे कि आपके घर के आसपास जो भी शॉप है उसे आपको यहाँ पे चूज करना है। इसके बाद कंसर्न डाटा पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद सेव के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हम सेव के ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो हम, हमारा जो एप्लीकेशन नंबर है वो यहाँ पे जनरेट होकर आ चुका है। यहाँ पे हमारा ration card को अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो भी सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हो आपका सबसे पहला जो काम है वो ये है कि आपका यह जो नंबर मिला है उसे आपका कॉपी कर लेना है या फिर आपको इसे स्क्रीनशॉट ले लेना है, या फिर अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्लोज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो एप्लीकेशन है इस अकाउंट पे आप जब भी लॉगिन करोगे तो आपका जो भी एप्लीकेशन नंबर है वो देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि आपको स्टेटस को जानने के लिए ration card स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका जो ration card है वो जो भी आपने अप्लाई किया है वो अभी अप्रूव हुआ है या फिर पेंडिंग है या फिर रिजेक्ट कर दिया गया है, उसकी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ से ही आप ration card बनने के बाद आपका जो ration card नंबर है वो मिल जाएगा, जिसके बाद आप अपना ration card को और यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। Ration card को ऑनलाइन कैसे डाउनलोड करना है उसका वीडियो मैंने पहले ही बना के रखा है, उसका लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हो। सो I hope कि आप लोगों को यह वीडियो काफी अच्छा लगा होगा, सब कुछ समझ में आया होगा। अगर video में कहीं पे भी कंफ्यूजन हो कमेंट करके पूछ सकते हो, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड के साथ जरूर Share करना, वीडियो को एक लाइक कर देना, क्योंकि आप लोगों के लिए हम इतना मेहनत करते हैं, एक वीडियो क्रिएट करते हैं ताकि आप लोगों का हेल्प हो।
तो आप।
और, और दोस्तों साथ ही आप हमारे चैनल पे अगर नए आए हो तो Subscribe भी जरूर करना, क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसे इंटरेस्टेड वीडियोस आता रहता है। तो चलिए गाइस आज के लिए इतना ही, मिलता है आप लोगों से किसी ऐसे इंटरेस्टेड वीडियो को लेके।